हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Jyoti ki veg rasoi में आपका स्वागत है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
आज मैं आप सबके साथ बहुत ही टेस्टी आटे के हलवे की रेसिपी शेयर करूँगी। जी हाँ, हलवा आपने बहुत बार बनाया होगा और खाया भी होगा, पर यहाँ पर आज हम बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बन जाने वाला आटे का हलवा बनाएँगे। तो ये आपके घर में सबको बहुत ही पसंद आएगा। यकीन मानिए आज की रेसिपी बहुत ही टेस्टी होने वाली है। तो आइए फिर आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखा है। अब इसमें दो बड़ा चम्मच घी डालूँगी मैं। घी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें आटा डालेंगे। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि हमें घी का यूज़ करना है, तेल का यूज़ नहीं करेंगे। अब इसमें मैं एक कटोरी आटा डाल दूँगी। तो आप जिस हिसाब से हलवा बना रहे हैं उस हिसाब से घी और आटे को मिला लीजिएगा, उस हिसाब से ले लीजिएगा, कम या अधिक। अब यहाँ पर आटे को एकदम मीडियम आंच पर हमें अच्छे से भून लेना है। आटे का कलर आप देखते हैं बिल्कुल वाइट रहता है। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सा ब्राउन ना हो जाए। पर ध्यान रखेंगे कि इसे तेज़ आंच पर बिल्कुल भी नहीं भूनेंगे, नहीं तो इसका कलर जो होता है वो अचानक से ब्राउन हो जाएगा। धीमी आंच पर भूनते भूनते धीरे धीरे कर कर हमें इसका कलर को ब्राउन करना है, जिससे हमारा आटा अच्छे से पक भी जाता है। तो ये देखिए यहाँ पर जो इसमें गुठलियाँ रहती हैं उसे हम इस तरीके से बीच में मिक्स करते रहेंगे। बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमने घी में आटा डालते हैं तो थोड़े से इसमें गुठलियाँ बनने लगी हैं, तो उसे मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरीके से अच्छे से इसे भूनते रहेंगे। ये आटे का हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है, ये आपके घर के बच्चों और बड़ों सबको बहुत पसंद आएगा। आप इसे बच्चों के टिफ़िन के लिए भी सुबह जल्दबाजी के टाइम में भी बहुत ही कम टाइम में आसानी से बना सकते हैं। तो एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइएगा कि ये आपके घर में सबको कैसा लगा। तो यहाँ पर मैंने आटे को छः से सात मिनट तक मीडियम आंच पर या फिर कम आंच पर अच्छे से भूना है। मैं आपको बार बार बता दूँ कि तेज़ आंच पर आटे को बिल्कुल नहीं भूनेंगे हम। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा छः से सात मिनट हो चुका है। इसका कलर भी बिल्कुल अच्छे से ब्राउन हो चुका है और इसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी आने लगती है। तो आपको उससे भी पता चल जाता है कि हमारा आटा अच्छे से भून चुका है। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से इसका कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसको आपको पास से दिखाती हूँ आटे का कलर को। ये देखिए इस तरीके से। तो आपको इसी तरीके का कलर इसका तैयार करना है। इसे भुनने में मुझे सात मिनट लगे हैं। तो अब इसमें हम मिला लेंगे चीनी। तो यहाँ पर मैंने आधी कटोरी चीनी ली है। आपको कितना मीठा पसंद है आप उस हिसाब से थोड़ा सा कम या अधिक कर लीजिएगा। एक कटोरी आटे के लिए मैंने आधी कटोरी चीनी ली है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे हम तब तक अच्छे से मिक्स करते रहेंगे जब तक कि हमारी चीनी अच्छे से आटे में मिक्स ना हो जाए। मतलब कि जो हमारी खड़ी चीनी दिखती रहती है वो बिल्कुल घुल जानी चाहिए। उस टाइम तक हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें दूध मिला लेंगे। हमारा आटा और चीनी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें चीनी नहीं दिखाई दे रही है। तो इस टाइम पे अब मैं इसमें एक कटोरी दूध डाल दूँगी। अगर आप चाहें तो इस टाइम में गैस को बंद भी कर सकते हैं या फिर बिल्कुल कम रखेंगे। दूध डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अगर आप चाहें तो आप दूध के बदले पानी भी डाल सकते हैं, पर दूध में बनाएँगे तो हलवा और भी टेस्टी लगेगा। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे चारों तरफ़ से। ये देखिए इस तरीके से। तो एक कटोरी आटा, आधी कटोरी चीनी और एक कटोरी दूध मतलब एक कटोरी आटे के लिए एक कटोरी दूध मैंने इसमें डाला है। चीनी को तो आपको जितना मीठा पसंद है आप उस हिसाब से थोड़ा सा कम या अधिक कर लीजिएगा। तो बिल्कुल परफेक्ट तैयार हुआ है। अगर ज़्यादा या कम होगा तो गीला हो जाएगा। अगर आपको थोड़ा कड़ा लग रहा है तो आप थोड़ा सा दूध और डाल सकते हैं। तो अब इसमें मैं यहाँ पर इलायची का पाउडर डालूँगी। तो यहाँ पर मैंने छः से सात इलायची को कूट लिया है, उसके पाउडर को इसमें डाल देंगे। अब इसमें ऊपर से दो बड़े चम्मच वापस से घी डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस टाइम में ऊपर से घी डालने पर सचमुच हलवा में घी का टेस्ट जो होता है ना वो और अच्छा आता है, तो इस टाइम पे आप ज़रूर डालिएगा। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे घी डालने के बाद। तो यहाँ पर मैं बता दूँ कि मैं हलवा थोड़ा सा सूखा रखने वाली हूँ। अगर आपको गीला हलवा पसंद है तो आप इस टाइम पे और भी दूध डाल लीजिएगा, मतलब डेढ़ कटोरी दूध डाल लीजिए तो आपका हलवा थोड़ा सा गीला रहेगा। ये देखिए मेरा हलवा बिल्कुल सूखा है इस तरीके से। हलवा बहुत ही टेस्टी, इसमें से खुशबू आ रही है। तो इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं अब इसमें डालूँगी थोड़े से काजू और किशमिश। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप उसमें ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ पर काजू को मैंने सिर्फ दो टुकड़ों में कट किया है और किशमिश को बिल्कुल भी कट नहीं किया है। आप चाहें तो उसे छोटे टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद वापस हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारा हलवा बहुत ही टेस्टी दिख रहा है। यहाँ पर मैंने गैस को कर दिया है बंद। तो हमारा हलवा आज तैयार है। तो चलिए गर्मा गर्म हलवे को प्लेट में सर्व कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही टेस्टी दिख रहा है। तो आज की रेसिपी कंप्लीट होती है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। तो फिर मिलते हैं ऐसी टेस्टी वीडियो में, तब तक के लिए thank you.